हेलो नमस्कार दोस्तों, मैं दुर्गेश आप सभी का स्वागत करता हूं rwa के इस परिवार में। जैसा कि आप लोग जानते हो, हम लोग पढ़ रहे bihar gk और bihar gk हमारे एग्जाम्स के लिए कितना इंपॉर्टेंट है, इस बात से आप भली भांति परिचित हो। डियर फ्रेंड्स, कल आपकी क्लासेस नहीं चली थी, मेरे दांतों में कुछ प्रॉब्लम है जिस कारण से मेरे दांतों में, मैं क्लास में आया था, स्टूडियो में भी आया, आप सभी का कमेंट भी देख रहा था। फिर मैंने सोचा कि यार ऐसे तो पढ़ाई होगा ही नहीं, आज भी दांतों में पेन है, डॉक्टर दवा लिया हूँ, फिर भी थोड़ा सा आराम है और फिर लेते हैं, स्टार्ट करते हैं। लेकिन हाँ, ज़ोर से नहीं बोलूँगा, थोड़ा धीरे धीरे बोलूँगा, तो आप सभी लोग थोड़ा सा कंप्रोमाइज़ करना। और चलिए आज की क्लास को हम क्या करते हैं, तो आज के क्लास को स्टार्ट करते हैं, ठीक है ठीक है। तो आज के क्लास में कुछ मिक्स मिक्स क्वेश्चन ही है, तो देखते हैं वो कैसे क्वेश्चन है। पहला क्वेश्चन होगा आपके पास, भारत के राष्ट्रपति चुने जाने से पूर्व रामनाथ कोविंद कहाँ के गवर्नर थे? भारत के राष्ट्रपति यानी कि भारत के चौदहवें राष्ट्रपति कौन है? तो भारत के चौदहवें राष्ट्रपति की बात करते हैं। यहाँ पे नोट करना कि भारत के चौदहवें राष्ट्रपति कौन थे मेरे भाई? भारत के फोर्टीन्थ प्रेसिडेंट जो है वो रामनाथ कोविंद थे। कहाँ के थे? रामनाथ कोविंद थे। यानी कि रामनाथ कोविंद इससे पहले कहाँ के सीएम, यानी कि रामनाथ कोविंद, रामनाथ कोविंद जो है इससे पहले यानी कि राष्ट्रपति बनने से पहले कहाँ के राज्यपाल थे? तो राज्यपाल की बात करें तो वो राज्यपाल कहाँ के थे मेरे भाई? तो वो राज्यपाल थे बिहार के। कहाँ के? बिहार के राज्यपाल थे। अगर बिहार के राज्यपाल के बारे में बात करूँ तो बिहार के राज्यपाल थे। और अभी कुछ दिन पहले कौन? अभी कुछ दिन पहले बिहार में एक चुनाव हुआ था, फागू चौहान, यानी कि भारत में उपराष्ट्रपति का चुनाव हुआ था। याद रखना, भारत में उपराष्ट्रपति का चुनाव हुआ था। और भारत में जो उपराष्ट्रपति का चुनाव हुआ, किसका? उपराष्ट्रपति का चुनाव हुआ। इस उपराष्ट्रपति के चुनाव में, किसके? उपराष्ट्रपति के चुनाव में जगदीप धनखड़ जी क्या बनते हैं? तो भारत के उपराष्ट्रपति बनते हैं। क्या बनते हैं? जगदीप धनखड़ जी भारत के उपराष्ट्रपति बनते हैं। कहाँ के? जगदीप धनखड़ कहाँ के राष्ट्रपति बनते हैं? तो भारत के उपराष्ट्रपति बनते बनते हैं ना। इससे पहले ये क्या थे? तो ये थे बंगाल के गवर्नर। क्या थे मेरे भाई? बंगाल के राज्यपाल थे, वेस्ट बंगाल के राज्यपाल थे, बंगाल के राज्यपाल थे। और बंगाल के राज्यपाल होने के बाद जब यह बन जाते तो इसके पद खाली हो जाते, तो फागू चौहान जी जो है, ये फागू चौहान कहाँ के? तो बंगाल के भी गवर्नर बने। तो यानी कि दो राज्यों के राज्यपाल रहने वाले कौन थे? तो फागू चौहान थे। क्लियर है? अच्छा, ये बातें क्लियर है। वहीं पे बात करते हैं भाई, तो भारत में भारत में उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ थे। अच्छा, बात करते हैं कि भारत में राज्यपाल, बिहार में राज्यपाल, राज्यपाल कहाँ पे? बिहार में राज्यपाल। राज्यपाल का पद जो है भारतीय संविधान में कहाँ से लिया गया है? तो भारतीय संविधान में कनाडा के संविधान से लिया। कहाँ से? तो भारतीय संविधान में कनाडा से लिया गया। कहाँ से लिया गया है? तो कनाडा से लिया गया। अच्छा, इसके बारे में तो आपको पता ही है, लेकिन राज्यपाल जो है ये बिहार के पहले राज्यपाल कौन थे? बिहार के पहले राज्यपाल, तो बिहार के पहले राज्यपाल की बात करें तो वो व्यक्ति कौन थे मेरे भाई? बिहार के पहले राज्यपाल जयराम दौलत राम थे। कौन थे? जयराम दौलत राम जी बिहार के पहले राज्यपाल थे। अच्छा, बिहार के पहले मुस्लिम राज्यपाल कौन थे? तो बिहार के पहले मुस्लिम राज्यपाल, पहले मुस्लिम राज्यपाल यानी कि पहला मुस्लिम राज्यपाल कौन थे मेरे भाई? तो पहला मुस्लिम राज्यपाल की बात करें तो वो हो जाते हैं कौन? तो वो थे, बताइए, डॉक्टर जाकिर हुसैन थे। कौन थे? डॉक्टर जाकिर हुसैन। क्लियर है? तो डॉक्टर जाकिर हुसैन क्या थे? तो पहले राज्यपाल थे, मतलब मुस्लिमों में। वर्तमान राज्यपाल की बात करें तो बिहार के वर्तमान राज्यपाल कौन है मेरे भाई? तो बिहार के वर्तमान राज्यपाल जो है वो उसका नाम क्या है? तो उनका नाम हो जाता है क्या? तो राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर। क्या? राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर। तो वर्तमान राज्यपाल कौन है? राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर जी है। ठीक है, तो इसके बारे में भी याद रखना। उसके बाद यहाँ पे देखो तो भारत के राष्ट्रपति चुने जाने से पूर्व रामनाथ कोविंद कहाँ के राज्यपाल थे? तो बिहार के राज्यपाल थे। अच्छा, भारत के वर्तमान राष्ट्रपति कौन से नंबर की है? तो पंद्रहवें नंबर की। कहाँ की? तो पंद्रहवें नंबर की, पंद्रहवें नंबर के राष्ट्रपति है कौन है? द्रौपदी मुर्मू। अच्छा, द्रौपदी मुर्मू के बारे में एक बात याद रखना कि ये जो पंद्रहवें राष्ट्रपति है, भारत में राष्ट्रपति का पद कहाँ के संविधान से लिया गया? तो राष्ट्रपति का पद जो है ये ब्रिटेन के संविधान से लिया जाता है। तो आपसे कोई पूछे कि वर्तमान में भारत के राष्ट्रपति का पद कहाँ के संविधान से लिया गया है, तो वो ब्रिटेन के संविधान से लिया गया। क्लियर है? चलो, इट्स गोलू यदुवंशी बोल रहे हैं पीसीएस, व्हाट्स पीसीएस? ठीक है, चलो आगे बढ़े। तो नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर आप सभी लोग देना। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है? 2015-16 के लिए इंदिरा गांधी अवार्ड, ये उस टाइम का करंट अफेयर था। क्या था? उस टाइम का करंट अफेयर था। इसको छोड़ सकते हैं, इसको छोड़ सकते हैं। क्लियर है मेरे भाई? इसको छोड़ सकते हैं, वो उस टाइम का करंट अफेयर था। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। इनमें से किसने बिहार में पहले कांग्रेस मंत्री सभा का नेतृत्व किया था? यानी कि बिहार में पहले कांग्रेस मंत्री सभा का नेतृत्व करने वाले कौन से ऐसे व्यक्ति थे व्यक्ति थे? तो यहाँ पे याद रखना कि बिहार में कांग्रेस, तो बिहार में कांग्रेस मंत्री का नेतृत्व किसने किया था? श्री कृष्ण सिंह ने किया था। श्री कृष्ण सिंह जी को बिहार केसरी के नाम से जानते हैं। किस नाम से जानते हैं? तो बिहार केसरी के नाम से जानते हैं। अच्छा, बिहार में आपने देखा होगा बरौनी तेल संयंत्र, कौन सा? बरौनी तेल संयंत्र जो है इन्हीं के प्रयासों से खुलता है। और बरौनी तेल संयंत्र जो है वो कहाँ पर? तो यूएसएसआर यानी कि सोवियत रूस जो है वो हेल्प करता है और उनके हेल्प से यहाँ पे ये खुलता है। क्लियर है? अच्छा, यहाँ पे एक बात याद रखना, श्री कृष्ण सिंह जी का एक बहुत अच्छा दोस्त था जिनका नाम था अनुग्रह नारायण सिन्हा। क्या नाम था? अनुग्रह नारायण सिन्हा। अनुग्रह नारायण सिन्हा जो है ये उद्योग मंत्री रहे और बिहार में बिहार विभूति के नाम से इन्हें जानते हैं। किस नाम से जानते हैं? तो बिहार विभूति के नाम से जानते हैं। अच्छा, इसी में याद रखना, बिहार में औद्योगिक जाल फैलाने का, क्या बिहार में जो उद्योग व्यवस्था है उस उद्योग व्यवस्था को फैलाने का किसने, किसके पास अधिकार है? तो श्री कृष्ण सिंह जी के पास अधिकार, मतलब किसने? अनुग्रह नारायण सिन्हा ने फैलाया था। अच्छा डियर फ्रेंड्स, हम आपसे एक बात और पूछे क्या, आप मुझे बताना जयप्रकाश नारायण के बारे में। जयप्रकाश नारायण किसी च-, मतलब किसी भी चीज का मोहताज नहीं है, यानी कि इस बात को आप याद रखना सर, बिहार का प्रथम मुख्यमंत्री हम ही थे, कृष्णा पांडे, वो सिंह थे भाई, आह, पांडे वो श्री कृष्ण सिंह जी थे, ठीक है। चलो यहाँ पे याद रखना जयप्रकाश नारायण, इनका जन्म जो है सारण जिला में होता है। कहाँ पे होता है? सारण जिला में होता है। सारण जिला के सीताबदियारा नामक स्थान पर होता है। कहाँ पर? सीताबदियारा नामक स्थान पर इनका जन्म होता है। अच्छा, इसी में याद रखना जयप्रकाश नारायण के बारे में कि जयप्रकाश नारायण को लोकनायक के नाम से जानते हैं। किस नाम से हम? तो लोकनायक के नाम से जानते हैं। और इतना ही नहीं, इन्होंने बिहार में सर्वोदय पार्टी की स्थापना की। तो सर्वोदय पार्टी की स्थापना करने वाले कौन से व्यक्ति थे? तो सर्वोदय पार्टी की स्थापना इन्होंने किया। साथ ही साथ संपूर्ण क्रांति का आह्वान वर्ष 1974 में किसने किया था? तो संपूर्ण क्रांति का आह्वान जो है यानी कि स्टार्ट जो है ये इन्हीं के द्वारा किया जाता है। अच्छा, जयप्रकाश नारायण को मैग्सेसे पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया। किस पुरस्कार से? तो मैग्सेसे पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया। तो मैग्सेसे पुरस्कार से सम्मानित होने वाले कौन से व्यक्ति थे? तो वो थे जयप्रकाश नारायण। कब? तो वर्ष 1965 में। इन्हें ना एक और अवार्ड मिलता है, जिस अवार्ड का नाम है वर्ष 1999 में मिलता है। और इस अवार्ड का क्या नाम है मेरे भाई? तो इस अवार्ड का नाम है भारत रत्न। क्या नाम है? भारत रत्न। तो भारत रत्न भी इन्हें मिलता है। क्लियर है? यहाँ पे अनुग्रह नारायण सिन्हा के बारे में याद रखना कि इन्हें बिहार विभूति के नाम से जानते हैं। किस नाम से जानते हैं हम? तो बिहार विभूति के नाम से जानते हैं। तो बिहार विभूति के नाम से हम किसे जानते हैं? तो बिहार विभूति के नाम से जो है हम इन्हें ही जानते हैं। क्लियर है? चलो इस बात को आप याद रखना और फिर आगे बढ़ते हैं और आगे बढ़ाओ बताओ, ठीक है।
चलो यहाँ पे बताओ, ये सारी चीजें हो जाती है अनुग्रह नारायण सिन्हा के बारे में, इन्हें को बिहार विभूति कहते हैं। क्लियर है? चलो आगे बढ़ते हैं। सर कल जीके जीएस दोनों क्लास नहीं हुआ सर, क्या रीजन है? आ, बिहार जी के कल ये था कि हमारे दांतों में पेन हो रही थी, इसीलिए आपकी क्लासेस नहीं हुई। आ, बात ये है कि मेरे दांतों में कैविटी था, मेरे मैं आया स्टूडियो में क्लास लेने के लिए, मतलब पेन हो रहा था, जिस कारण से मैंने क्लास नहीं लिया, क्लास छोड़ के मैं चला गया। स्टूडियो में था, आप सभी का कमेंट भी देखा, लेकिन मैं चला गया और फिर डॉक्टर के पास गया और डॉक्टर से भी ट्रीटमेंट चल रहा है दांतों का, तो जिस कारण से हम आपसे ज़्यादा ज़ोर से बोल भी नहीं सकते, इसलिए आप देख रहे होंगे कि मैं धीरे धीरे बोल रहा हूँ। ठीक है, ब्रश नहीं करते हो क्या? ब्रश नहीं करते हैं। I think in this class no of girls is high, number of girls is high. Kavita Rajbhar ji पढ़ लीजिए, ठीक है। मैराथन कब होगा भैया? मैराथन आपकी जब क्लासेज स्टार्ट होगी तब होगी, जब आपके एग्जाम होगा तब हम लोग होगा तो गागर में सागर लेकर के आएंगे, या फिर जो भी अच्छा होगा वो आपके लिए करेंगे, ठीक है। बताइए इसका आंसर क्या होगा? ब्रश नहीं करते हैं, हर रोज वैसे ही रहते हैं, कभी मिलना तो मेरे दांतों से इतना बदबू आता होगा, बकलोल। ब्रश कौन नहीं करेगा ये बताओ? <laughs> कौन नहीं करता होगा? कैसे बात बोल रहे हैं सब, बताइए। किस अधिनियम के तहत बिहार एक अलग राज्य बना? बिहार एक अलग राज्य किस अधिनियम के तहत बना? तो ये जो बिहार अलग होने की बात कर रहा है, ये बिहार और ओडिशा एक ही में था, याद रखना, बिहार प्लस ओडिशा जो था एक ही में था। और बिहार और ओडिशा को किस अधिनियम द्वारा एक दूसरे को अलग किया गया? तो भारत सरकार अधिनियम 1935 के द्वारा। कौन से? तो भारत सरकार अधिनियम 1935 के द्वारा अलग किया जाता है। तो बात यहाँ पर क्या है, इसके बारे में है। तो बिहार और उड़ीसा क्या है? तो बिहार और उड़ीसा, बिहार से उड़ीसा जो है ये 1 अप्रैल 1936 को अलग होता है। हालांकि 1 अप्रैल को ही उत्कल दिवस भी मनाया जाता है। कहाँ पर? उत्तर मतलब ओडिशा में उत्कल दिवस भी मनाया जाता है। तो इसके बारे में जानकारी जानने से पहले थोड़ा सा इसके बारे में देखते हैं। 1919 के भारत सरकार अधिनियम को क्या कहते हैं? तो इससे कहते हैं रॉलेट एक्ट। ना अपील ना दलील का काला कानून था, यानी कि अंग्रेज जो है शक के आधार पर भी गिरफ्तार कर लेते थे। क्या करते थे? तो शक के आधार पर भी लोगों को गिरफ्तार कर लेते। तो ये था ना अपील ना दलील का काला कानून। 1999 में भारतीय काउंसिल अधिनियम, इसे क्या कहा जाता है? मार्ले मिंटो एक्ट कहा जाता है। इस मार्ले मिंटो एक्ट क्या कहा जाता है मेरे भाई? मार्ले मिंटो एक्ट कहा जाता है। और इस मार्ले मिंटो एक्ट में भारत में क्या, तो इस मार्ले मिंटो एक्ट में भारत में सांप्रदायिक चुनाव को बढ़ावा दिया गया, यानी कि जहां पर हिंदुओं की बहुलता है वहां पर हिंदू सिर्फ भाग लेंगे और जहां पर मुस्लिम की अधिकता है वहां पर सिर्फ और सिर्फ मुस्लिम ही चुनाव में भाग लेंगे। क्लियर है? भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस।
इसका कहने का मतलब है कि भारत को स्वतंत्र करने का अधिकार भारत के पास आ जाता है और यहाँ पे ये अधिकार पेश किया जाता है। आप मुझे बस ये बताइए कि बिहार से उड़ीसा, चलिए एक नया स्लाइड लेते हैं और देखते हैं कि पहले जो है, पहले सिर्फ और सिर्फ बंगाल था। क्या था? ये बंगाल जो आपको दिख रहा है ना, ये बंगाल बहुत चीज़ों का सम्मिलित रूप था, सम्मिलित रूप था। जैसे कि बंगाल, आपको जो अभी बांग्लादेश दिख रहा है, कौन? अभी जो आपको बांग्लादेश दिख रहा है, ये बांग्लादेश भी इसी का पार्ट था। बंगाल से ये लोग, बांग्लादेश के बाद आपको जो बिहार दिख रहा है वर्तमान में, ये इसी का भाग है। आपको जो ओडिशा दिख रहा है, ये ओडिशा भी बंगाल का ही भाग था। किसका? आपको जो झारखंड दिख रहा है, ये झारखंड भी इसी का पार्ट था। यानी कि बिहार, उड़ीसा, झारखंड, बांग्लादेश सबको मिला करके एक बंगाल था। क्या था? एक बंगाल था। ठीक इसी प्रकार अलग होता है बंगाल से वर्ष 1912 में। कब? 1912 में हार्डिंग के शासनकाल में। किसके शासनकाल में मेरे भाई? तो हार्डिंग के शासनकाल में। हार्डिंग के शासनकाल में बिहार अलग होता है बंगाल से। क्या 1912 में 22 मार्च 1912 को, कब? 22 मार्च 1912 को बिहार अलग होता है। किससे? तो बिहार अलग हो जाता है बंगाल से। जिस वक्त बिहार अलग होता है उस वक्त बिहार और उड़ीसा दोनों एक ही साथ था। क्या था? बिहार और उड़ीसा जो है वो दोनों एक ही साथ था, यानी कि एक ही साथ अलग हुआ, यानी कि बिहार और उड़ीसा दोनों एक ही में था। लेकिन बाद में कुछ घटनाएं घटती है और बिहार से उड़ीसा अलग हो जाता है और उड़ीसा 1 अप्रैल 1936 को अलग होता है। कब? 1 अप्रैल 1936 को होता है। ये जो बिहार दिख रहा है, इस बिहार के साथ बिहार और झारखंड दोनों एक ही साथ था। हालांकि इसी झारखंड बिहार से कौन अलग हो जाता है, तो इसी बात को लेकर के झारखंड भी अलग हो जाता है बिहार से। कौन अलग हो जाता है मेरे भाई? तो बिहार से जो है वो झारखंड भी अलग हो जाता है। और झारखंड कब अलग होता है? तो झारखंड जो है ये 15 नवंबर सन 2000 को बिहार से झारखंड अलग हो जाता है। तो इस बात को भी आप याद रखना बंगाल के बारे में, तो बंगाल से कैसे कैसे सब अलग हुआ इसके बारे में। अच्छा, बंगाल से बांग्लादेश कब अलग अलग होता है, यानी कि बंगाल जो अभी वेस्ट बंगाल दिख रहा है, इससे वेस्ट बंगाल से बांग्लादेश अलग होता है, यानी कि पूर्वी बंगाल अलग होता है। और 1905 में आपने सुना होगा कि बंगाल का विभाजन कर दिया जाता है। क्या किया जाता है? बंगाल का विभाजन कर दिया जाता है। क्लियर है? तो बस इतनी सी बात है। यहाँ बिहार एसएससी का क्लास नहीं होती है क्या? बिहार एसएससी के लिए हम लोग प्रैक्टिस सेट, देखो बिहार एसएससी का सिलेबस कंप्लीट हो गया, शायद मनीष सर का सिर्फ बचा हुआ है और मैथ का जो कि एप्लीकेशन पे चल रहा है, बाद बाकी सारे चीज़ों का सिलेबस जो है कंप्लीट हो चुका है। ठीक है, चलो उन्नीस सौ छह में मुस्लिम लीग की स्थापना होती। मैं यहाँ पे पूरा कांग्रेस का हिस्ट्री नहीं बताऊँ, मैं पूरा हिस्ट्री नहीं बता रहा अभी, अभी तो नहीं बताऊंगा, ठीक है। चलो ये सारी बातें क्लियर। चलो आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट बताइए, बिहार में भारतीय संविधान के सदस्य कौन थे? बिहार से भारतीय संविधान सभा, यानी कि याद रखना संविधान सभा का जो गठन है ये पीएम क्लेमेंट क्लेमेंट एटली, उसके सिफारिश पर एक कैबिनेट मिशन का गठन होता है। किसका? तो एक कैबिनेट मिशन का गठन होता है। किसका गठन होता है मेरे भाई? तो कैबिनेट मिशन का गठन होता है। और कैबिनेट मिशन जो है ये वर्ष 1946 में भारत आते हैं और जब यह भारत आते हैं तो यह तीन सौ नवासी सीटों पर चुनाव कराने की बात करते हैं। क्या? तीन सौ नवासी सीट जो है ये संविधान सभा में बैठेंगे, लेकिन कुछ कारण से ऐसा होता है इसमें नहीं बैठते हैं। इसमें तीन सदस्य आते हैं, के ए एल, यानी कि के से सेट सर क्रिस्टोफ स्टेफोर्ड क्रिप्स, कौन? स्टेफोर्ड क्रिप्स। और दूसरा की बात करें तो ए बी अलेक्जेंडर, कौन मेरे भाई? अलेक्जेंडर, ठीक है, ए बी अलेक्जेंडर। और उसके बाद बात करें तो एल से लॉरेंस, पैथिक लॉरेंस। लॉरेंस जो था इस पूरे टीम मेंबर का लीडर था। तो उसी के सिफारिश पर भारत में किसका गठन होता है? तो भारत में जो है गठन होता है संविधान सभा का। और यही संविधान सभा एक संविधान का निर्माण करती है, जिस संविधान सभा में बिहार के एक व्यक्ति थे जिसका नाम था राजेंद्र प्रसाद, और राजेंद्र प्रसाद जी को चुन लिया जाता है। क्या? तो राजेंद्र प्रसाद जी को चुना जाता है भारतीय संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष। तो अस्थायी अध्यक्ष कब चुने जाते हैं इन्हें? तो अस्थायी अध्यक्ष जो है इन्हें तेरह दिसंबर, ग्यारह दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को चुना जाता है। कब चुना जाता है? ग्यारह दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को इन्हें अस्थायी अध्यक्ष चुना जाता है। धीरे धीरे बाद में कब? धीरे धीरे हमारा संविधान दो साल ग्यारह महीना, कब? दो साल ग्यारह माह अट्ठारह दिन के बाद हमारा संविधान जो है वो तैयार हो जाता है और बाद में इसे 26 नवंबर को हमारा संविधान बनकर तैयार हो जाता है। हमारे संविधान सभा का अंतिम बैठक जो है वो कब होता है? तो संविधान सभा का अंतिम बैठक होता है 24 जनवरी 1950 को। कब होता है? 24 जनवरी 1950 को। और इसी 24 जनवरी 1950 को डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को, किसे? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को भारत का राष्ट्रपति चुन लिया जाता है। क्या चुन लिया जाता है? भारत का राष्ट्रपति चुना जाता है। और फाइनली यह 26 जनवरी 1950 से भारत के राष्ट्रपति पद पर आसीन हो जाते हैं। तो इस बात को आप याद रखना, 24 जनवरी 1950 को क्या किया जाता है? तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को भारत का राष्ट्रपति चुन लिया जाता है। हालांकि बाद में इसे क्या किया जाता है? तो भारत के भारत के राष्ट्रपति बना दिए जाते हैं छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को। क्लियर है? भारत रत्न के नाम से भी जाने जाते हैं, देश रत्न के नाम से जाने जाते हैं, भारत रत्न के नाम से नहीं जाने जाते। ठीक है मेरे भाई, चलो ये सारी बातें क्लियर है। तो यहाँ पे जगजीवन राम को देखना, जगजीवन राम जो है यह भारत के, भारत के प्रथम, प्रथम दलित उप प्रधानमंत्री थे। क्या थे? दलित उप प्रधानमंत्री। उप प्रधानमंत्री। तो आपसे कोई पूछे कि भारत के प्रथम दलित उप प्रधानमंत्री कौन थे, तो जगजीवन राम थे। ये जगजीवन राम जी जो है अंतरिम गवर्नमेंट में, कहाँ पे? अंतरिम, यानी कि अंतरिम गवर्नमेंट में कैसा, तो इन्हें श्रम मंत्रालय दिया गया था। कौन सा मंत्रालय? तो श्रम मंत्रालय जो है इन्हें दिया जाता है। क्लियर है मेरे भाई? चलो तो इन बातों को आप याद रखना। बताओ नेक्स्ट, बिहार में उन्नीस सौ सैंतीस में गठित प्रथम भारतीय मंत्रिमंडल का नेतृत्व किसने किया था? तो हमने आपको बता दिया था कि श्री कृष्ण सिंह जी जो है यह नेतृत्व करते हैं। मोहम्मद यूनुस जो है, देखो बहुत सारे जगहों पे हमने कल देखा, हम कल बिहार जी के पढ़ रहे थे, तो बिहार कल नहीं कल परसों ही पढ़ रहे थे, तो बिहार जी के जब पढ़ रहे थे तो मैंने बहुत सारे जगहों पे देखा, मतलब कुछ जगहों पे देखा कि श्री कृष्ण सिंह जी को बिहार का प्रथम प्रधानमंत्री माना जाता है, लेकिन बिहार के जो प्रथम प्रधानमंत्री है वो मोहम्मद यूनुस है। मैंने पुस्तकों में भी देखा तो बिहार का प्रथम, यानी कि बिहार के पीएम कौन है, तो बिहार के पीएम की बात करें तो बिहार के पीएम कौन है, तो वह है मोहम्मद यूनुस। क्लियर है, इस बात को आप याद रखना। अच्छा, इसी में आपको क्या याद रखना है, वहाब अली, वहाब अली के बारे में इन्होंने वहाब, वहाबी आंदोलन चलाया। क्या चला? वहाबी आंदोलन चला। वहाबी आंदोलन के बारे में आपको एक बात पता होगा कि ये जो वहाबी आंदोलन है, इस वहाबी आंदोलन कब होता है? तो ये वहाबी, अच्छा लोटस टेम्पल कितने लोग गए हो? लोटस टेम्पल अगर आप जाना तो लोटस टेम्पल में एक म्यूजियम है। क्या है? लोटस टेम्पल में म्यूजियम है, उस म्यूजियम को घूमना, वहां पर पता चलेगा वहाब धर्म के पूरा हिस्ट्री के बारे में और वहाबी आंदोलन क्यों होता है। ठीक है मेरे भाई, चलो नहीं वो नहीं है, मैं गई हूँ। लोटस टेम्पल गए हो? जितने लोग गए होंगे वहां पे किस धर्म की पूजा होती है? तो वहाब धर्म की पूजा होती है। ठीक है मेरे भाई, चलो आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट बताओ, नेक्स्ट क्वेश्चन बताओ आप, बिहार के उप मुख्यमंत्री अभी कौन है? बताओ। ये तो अभी उप मुख्यमंत्री चेंज हो गया होगा, अभी तो चेंज हो गया होगा, यानी कि पहले तेजस्वी यादव था, अभी वर्तमान में कौन बना है किसी को याद है तो मुझे बताओ। पहले था, अभी वर्तमान में कौन बता, इसका एग्जाम आंसर है तो बताओ आप सभी लोग, बिहार के उप मुख्यमंत्री कौन है बताओ। तेजस्वी यादव अभी नहीं है शायद।
ठीक है भाई, बताओ। ठीक है बताओ कौन है? विजय सिन्हा है। विजय सिन्हा अभी अभी विजय सिन्हा बने हैं श्री नीतीश कुमार मुख्यमंत्री है ना। बिहार के उप मुख्यमंत्री कौन है अभी वर्तमान में? सम्राट चौधरी। सम्राट चौधरी अभी बिहार के उप मुख्यमंत्री कौन बने पता है? मंत्रिमंडल का गठन हुआ कि नहीं? मुझे नहीं लगता गठन हुआ है। अब कोई नहीं है। बताओ बताओ। सुनील, अरे सुशील मोदी नहीं है। विजय सिन्हा, विजय सिन्हा पता नहीं अभी कौन बने, मुझे नहीं पता है। अगर इसका आंसर पता हो तो आप सभी लोग मुझे बताना। ऑप्शन नंबर ई लिखना ना, और यहाँ पे लिखो इनमें से कोई नहीं, इनमें से कोई आ? इनमें या अभी यहाँ पे इनमें से कोई नहीं, ऑप्शन नंबर ई को टिक कर लो, मुझे नहीं पता है अभी वर्तमान में कौन बने हैं। हम्म? ठीक है भाई, इनमें से कोई नहीं, आंसर कर लो। ठीक है, यहाँ पे देखना बिहार के मुख्यमंत्री के बारे में, क्योंकि अभी अभी मंत्रिमंडल का गठन हुआ है, क्योंकि बिहार में सत्ता परिवर्तन हुआ ना, तो बिहार में सत्ता परिवर्तन जो हुआ है क्या हुआ है, तो नीतीश कुमार थे और लालू यादव। देखो बिहार में जो सत्ता के बारे में बात करें तो आपने पढ़ा होगा यूपीए, यूपीए और एनडीए, एनडीए और यूपी के यूपीए के बारे में पढ़ा होगा, यूनाइटेड प्रोग्रेसिव अलायंस, अलायंस क्या, यूनाइटेड प्रोग्रेसिव अलायंस, और एनडीए जो है नेशनल डेमोक्रेटिक अलायंस। यूपीए जो है ये कांग्रेस के द्वारा रन होता है, किसके द्वारा होता है? कांग्रेस पार्टी के द्वारा रन होता है। एनडीए जो है ये बीजेपी पार्टी के द्वारा रन होता है। यानी कि कांग्रेस में जितने भी पार्टी आकर के मिलते हैं वो यूपीए कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं? कांग्रेस में जितने भी पार्टी लोग आकर के मिलते हैं। सर वर्तमान में बिहार में दो उप मुख्यमंत्री, एक सम्राट चौधरी, एक विजय कुमार। क्या बताइए, नीतीश कुमार जी का ना पूरा दिमाग ढीला हो गया है। क्या जरूरत है भाई, एक ही मुख्यमंत्री से तो काम चल सकता था ना। ना जाने ये सत्ता के चक्कर में क्या सब ना करे, एक ही मुख्यमंत्री, एक ही उप मुख्यमंत्री से काम चल सकता था ना। बिहार के नए डिप्टी सीएम सम्राट चौधरी और विजय कुमार है, दोनों है। चलो कोई बता कोई बात नहीं, ध्यान ठीक है। चलो यहाँ पे याद रखना यूपीए, एक भी उप मुख्यमंत्री से काम चल सकता था, दो क्या क्यों बनाए वो, छोड़ो जाने दो। देखो यूपीए कांग्रेस के द्वारा रन होता है, एनडीए जो है ये बीजेपी के द्वारा रन होता है। यानी कि एनडीए में जो भी पार्टी ज्वाइन करेगा वो क्या कहलाएगा, तो एनडीए में जो भी पार्टी ज्वाइन करेगा वो कहलाएगा बीजेपी। बीजेपी में जो भी पार्टी ज्वाइन करेगा वो एनडीए कहलाएगा। ठीक है, चलो। और यूपीए कांग्रेस में कौन कौन शामिल है? बिहार का एक फेमस पार्टी है आरजेडी। आरजेडी किसके साथ शामिल है? तो कांग्रेस के साथ शामिल है। वहीं पे जेडीयू अभी अभी जस्ट शामिल हुआ, जेडीयू यानी कि जनता दल यूनाइटेड जो है नीतीश कुमार की पार्टी जो है वो एनडीए में शामिल है, यानी कि बीजेपी के साथ आकर के मिल गया। ठीक है, चलो नेक्स्ट बताओ।
नेक्स्ट बताया बिहार के उप मुख्यमंत्री की नियुक्ति किसने की? तो बिहार के उप मुख्यमंत्री की नियुक्ति कौन करते हैं? तो बिहार के राज्यपाल करते हैं। अभी अभी बिहार में जो है मुख्यमंत्री कौन है? नीतीश कुमार है। मुख्यमंत्री कौन है? नीतीश कुमार है। बिहार के मुख्यमंत्री कौन है मेरे भाई? नीतीश कुमार है। और नीतीश कुमार जी के द्वारा क्या बिहार में मुख्यमंत्री कौन है? नीतीश कुमार। और नीतीश कुमार को शपथ कौन दिलवाए होंगे? तो बिहार के राज्यपाल दिलवाएंगे। कौन दिलवाएंगे? राज्यपाल दिलवाएंगे। अच्छा, राज्यपाल जो शपथ दिलवाएंगे तो ये राज्यपाल क्या करेंगे? राज्यपाल शपथ दिलवाएंगे। और वर्तमान में कौन है? राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर। कौन है? राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर जी जो है, राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर जी बिहार के राज्यपाल है। अच्छा, यहाँ पे याद रखना कि राज्यपाल को शपथ कौन दिलाता है? राज्यपाल को शपथ कौन दिलवाता है? तो राज्यपाल को शपथ जो है वो सीजेएच यानी कि chief justice of high court दिलवाता है। और राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर को शपथ किसने दिलवाया होगा? तो विनोद चंद्रन ने दिलवाया। किसने दिलवाया होगा? विनोद चंद्रन। क्योंकि विनोद चंद्रन क्या है वर्तमान में? तो सीजेएच है बिहार के, यानी कि पटना हाईकोर्ट के मुख्य न्यायाधीश कौन है? ये है। भारत के राष्ट्रपति, भारत के राष्ट्रपति को शपथ कौन दिलवाता है मेरे भाई? शपथ की बात करें तो इन्हें शपथ कौन दिलवाता है? तो इन्हें शपथ दिलवाता है सीजेआई यानी कि चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया। वर्तमान में सीजेआई कौन है? डीवाई चंद्रचूड़ साहब वर्तमान में क्या है? सीजेआई है। ठीक है, चलो आगे बढ़े। तो नेक्स्ट का नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर दो। बिहार में लोकसभा के लिए कितने सदस्य चुने जाते हैं? यानी कि अगर बात करें तो पैरेलली दो चीजें समझना आप, क्या? तो पैरेलली जो है आप दो चीजें समझना, और वो दो चीजें क्या होगी? तो यहाँ पे एक, यहाँ पे देखना, यहाँ पे, ओ भाई <laughs> आज तो सब कुछ उल्टा ही हो रहा है। देखो यहाँ पे देखना, यहाँ पे देखना एक, यहाँ पे देखना दूसरा, क्या देखना? यहाँ पे देखना दूसरा, छोड़ो। यहाँ पे देखो क्या, यहाँ पे देखना ये संसद है, क्या है ये? संसद है, जिसे पार्लियामेंट कहते हैं, इसे विधानमंडल कहते हैं। क्या कहते हैं? विधानमंडल कहते हैं। ठीक है, संसद और विधानमंडल। संसद जो है इसकी चर्चा भारतीय संविधान के अनुच्छेद उनासी में है। विधानमंडल की चर्चा जो है अनुच्छेद एक सौ अड़सठ में है। यहाँ पे लोकसभा होता है, लोकसभा के ठीक उसी प्रकार यहाँ पे विधानसभा होता है। यहाँ पर जो राज्यसभा होता है ठीक इसी प्रकार यहाँ से विधान परिषद होता है। ठीक है, तो लोकसभा का मेंबर बनने के लिए आपकी आयु कितनी साल चाहिए? 25 साल चाहिए। ठीक उसी प्रकार विधानसभा का मेंबर बनने के लिए आपकी आयु 25 साल चाहिए। राज्यसभा का मेंबर बनने के लिए आपकी आयु 30 साल चाहिए। विधान परिषद का मेंबर बनने के लिए आपकी आयु 30 साल चाहिए। ठीक है, अच्छा याद रखना इसका, इसको क्या कहते हैं? इसको युवाओं का सदन कहते हैं। क्या कहते हैं? युवाओं का सदन कहते हैं। इसे भी क्या कहते हैं? युवाओं का सदन कहते हैं। क्लियर है? इसे भी क्या कहते हैं? युवाओं का सदन कहते हैं। इसे क्या कहते हैं? बुजुर्गों का सदन कहते हैं। क्या कहते हैं? बुजुर्गों का सदन कहते हैं। अच्छा, इसे भी क्या कहते हैं? इसे भी बुजुर्गों का सदन कहते हैं। यानी कि दोनों जो है ये पैरेलल है। क्लियर है? लोकसभा में टोटल मेंबरों की संख्या कितनी है? तो लोकसभा में टोटल मेंबरों की संख्या 543 है। राज्यसभा में टोटल मेंबरों की संख्या 245 है। विधानसभा की टोटल मेंबरों की संख्या 245 है, 243 है। कितना? 243 है। विधान परिषद की टोटल सदस्यों की संख्या बिहार में 75 है। क्लियर है? अच्छा, बिहार में लोकसभा का कितना सीट है मेरे भाई? तो बिहार में लोकसभा की सीटों की बात करें तो वो कितना है? 40 है। कितना है? बिहार में लोकसभा की सीटों की संख्या कितनी है? 40 है। ठीक है, वहीं पे राज्यसभा की सीटों की बात करें बिहार में तो राज्यसभा की सीट कितनी है? 16 है बिहार में। क्लियर है? चलो नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर देना आप सभी लोग कि बिहार का अद्वितीय त्योहार किससे माना जाता है? बिहार में मनाया जाने वाला फेमस त्योहार कौन कौन सा है? तो बिहार में जो फेमस त्योहार मनाया जाता है वो सबसे पहले बिहार का अद्वितीय त्योहार छठ पूजा को मनाया जाता है। किसे? छठ पूजा पर। अच्छा, छठ पूजा हमारे बिहार में एक कहावत है, सबसे बुड़बक दीनेनाथ। बुड़बक जानते हो मतलब ना समझ, मतलब थोड़ा वो, तो सबसे बुड़बक दीनेनाथ ऐसा क्यों कहा जाता है पता है आपको? बताओ, सबसे बुड़बक दीनेनाथ ऐसा क्यों कहा जाता है? ऐसा इसलिए कहा जाता है क्योंकि उसे बासी ठेकुआ चढ़ाया जाता है। क्यों? क्योंकि बासी ठेकुआ चढ़ाया जाता है, जिस कारण से कहा जाता है कि सबसे बुड़बक दीनेनाथ। <laughs> ठीक है, बिहार में छठ पूजा आते ही बिहार में वो ललक चहक कहता है ना कि बांस ही के बांस, कांच ही के बांस के बहंगिया लचकत जाए। ये बहुत अच्छी गाना है, शारदा सिन्हा गाती है, बहुत मजा आता है। ठीक है, चलो तो इस बात को आप याद रखना छठ पूजा के बारे में। अच्छा, बिहार में और भी फेमस त्योहार मनाया जाता है, दीपावली मनाया जाता है, बीसू, बिहू कहाँ का फेस्टिवल है आपको पता है क्या? बिहू कहाँ का फेस्टिवल है? बिहू जो है, बिहू फेस्टिवल या डांस है बताओ? बिहू डांस है। मुझे अच्छा लगता है छठ, मुझे भी बहुत अच्छा लगता है यार। बताओ नेक्स्ट क्वेश्चन, बिहार पंचायती राज अधिनियम में ग्राम पंचायत की अवधि पांच वर्षों के निर्धारित है, इसकी गणना कहाँ से होती है? पंचायत निर्वाचन की अधिसूचना के तिथि से नहीं, यानी कि from the date of notification of panchayat election, no, panchayat की पहली बैठक की तिथि से की जाती है। From the date of the first meeting of the panchayat, and third one is from the date of declaration of the results of panchayat election, and fourth one is none. तो ये तो होगा नहीं, ये भी नहीं होगा, यानी कि option number B is correct. क्या? Option number B is correct. Sir ji आपकी एज कितनी है? क्या रखा है एज में? एज से थोड़ी काबिलियत आती है। सर आपकी एज कितनी है? एज बिहार पंचायती राज अधिनियम 2006 में दो ग्राम की बैठकों के बीच अधिकतम कितनी अवधि निर्धारित की गई? यानी कि यहाँ पे लिखना बिहार पंचायती राज अधिनियम, बिहार पंचायती राज अधिनियम, बिहार पंचायती राज अधिनियम जो है ये कब आता है? बिहार पंचायती राज अधिनियम जो है, अधिनियम ये कब आता है मेरे भाई? तो ये आता है वर्ष 2006 में आता है। और वर्ष 2006 के द्वारा क्या कहा जाता है? तो इसी के द्वारा कहा जाता है कि बिहार में जितने व्यक्ति है, यानी कि बिहार के चुनाव में महिलाओं को 50% आरक्षण दिया जाएगा। यानी कि आपने देखा होगा कि बिहार में सीएम कौन बनते हैं, तो बिहार में मुखिया बनते हैं, उनकी पत्नी और उनके हस्बैंड क्या करते हैं, तो उनके हस्बैंड गाड़ी पे लिखवा लेते हैं मुखिया जी, और हुर्र ऐसे करके घूमते रहते हैं कि हम ही हैं मुखिया जी। अच्छा, लोग भी कितने अच्छे होते हैं, सब लोग उसको कहते हैं क्या कि मुखिया जी, ओ मुखिया जी आइए आइए बैठिए। और मुखिया जी के अगल बगल में दो चार चमचे रहते हैं, जैसे कि ना जाने कौन सा आईएएस है भाई <laughs> होता है ना, ना जाने कौन सा वो क्या कहते हैं आ, प्रधानमंत्री बन गया, दो चार लोग हमेशा उसके पीछे रहते हैं, मुखिया जी के पीछे रहते हैं। और मुखिया जी के साथ ऐसे ट्रीट करो जैसे कि वो आपका नौकर है। जितने भी नेता है ना, डरने की कोई जरूरत नहीं है, वो आपका नौकर है, आपके सेवा के लिए आपने चुना है, आपके अधिकारों से उसका चुनाव हुआ है। ठीक है, इस बात को आप याद रखना। क्लियर है? चलो, तो कितने दिनों के बीच? तो तीन महीनों का बैठक क्या होना चाहिए, गैप होना चाहिए। कितने महीनों का? तीन महीनों का गैप होना चाहिए। बिहार पंचायती राज अधिनियम जो है ये वर्ष 2006 में पारित होता है और इसी पंचायती राज अधिनियम के द्वारा, इसी पंचायती राज अधिनियम के द्वारा क्या होता है मेरे भाई, तो इसी पंचायती राज अधिनियम के द्वारा महिलाओं को 50% आरक्षण दिया जाता है। क्लियर है? चलिए बहुत बढ़िया, आगे बढ़े। नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर दीजिएगा आप, क्वेश्चन नंबर थर्टीन का। मुखिया स्व हस्ताक्षरित आवेदन देकर अपने पद परित्याग कर सकता है। बिहार पंचायती राज अधिनियम 2006 के अंतर्गत उसे अपना आवेदन किसे प्रेषित करना होगा? यानी कि अपना आवेदन पत्र जो है वो किसे प्रेषित करेंगे, बताइए इसका आंसर। तो प्रखंड विकास पदाधिकारी को, उप विकास पदाधिकारी को, जिला अधिकारी को। अच्छा, प्रखंड जो है प्रखंड विकास अधिकारी को क्यों ही ये करेगा, उप विकास आयुक्त को क्यों ही करेगा, जिला अधिकारी यानी कि डीएम को तो करेगा, जिला पंचायत राज पदाधिकारी को क्या करेगा, तो अपना यानी कि the head resigns from the post by submitting a self self signed application can abandon to whom will will he have to send this application under Bihar Panchayati Raj Act 2006। यानी कि अपना आवेदन, अपना रेजिग्नेशन लेटर जो है वो किसे सौंपेगा, तो जिला पंचायती राज अधिकारी को सौंपेगा। क्लियर है? चलो, तो इस बात को भी आप याद रखना। सर एग्जाम कब है? एग्जाम का कोई नोटिफिकेशन नहीं है बच्चा पार्टी, जब आएगा तब हो जाएगा। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट बताइए, कहता है ना कि मेहनत करते रहो अच्छे से। बताओ इसका आंसर क्या होगा। ग्राम सभा एक, ग्राम सभा एक या अधिक संख्या में निगरानी समिति का गठन कर सकती है। इस समिति का गठन किनसे किया जा सकता है? यानी कि ग्राम सभा का गठन यानी कि निगरानी, जैसे सीसीटीवी, सीसीटीवी जानते हो ना? क्या सीसीटीवी जानते हो ना? तो सीसीटीवी का काम कौन करते हैं गांव में? गांव में करते हैं बूढ़े लोग, बुजुर्ग लोग। अच्छा, उन लोगों को ये भी पता रहता है कि आज फनम्मा का बेटा कहाँ घूमने के लिए गया, पता रहता है। और पता नहीं आप जब तक तो घूम के आओगे तब तक आपके घर पे पता रहता है कि हो फनम्मा आपका बेटा वहां घूम रहा था, होता है ना। तो बिहार में क्या होता है, आप कहीं जाओ घूमने के लिए, कहीं चले जाओ, पता चलिए जाता है कि आपके घर, आपके आने से पहले आपके घर पे पता रहता है। पता नहीं कैसे पता चल जाता है उन लोगों की घूमने के लिए आया है, ठीक है। तो ऐसा ही होता है। तो फनम्मा का बेटा, अरे फनम्मा का बेटा तो बिगड़ गया, वहां पे घूम रहा था पूरा दिन, पढ़ाई ना लिखाई है, पूरा दिन स्टेशन पे घूमते रहता है, पूरा दिन चौक पर नरहेर जगह घूमते रहता है। तो ये सब क्या है? तो ये सब है सीसीटीवी का कमाल। तो पंचायत में निगरानी के लिए क्या, तो बिहार में पंचायत की निगरानी के लिए क्या किया जाता है? तो वो किया जाता है वार्ड सदस्यों का, यानी कि निगरानी के लिए एक समिति का गठन किया जाता है। वार्ड सदस्यों द्वारा नहीं, मुखिया तथा उप मुख्यमंत्री नहीं, कोई व्यक्ति जो ग्राम पंचायत पद धारक हो नहीं, उनसे उनके द्वारा नहीं, ऐसे व्यक्तियों जो ग्राम पंचायत सदस्य ना हो, यानी कि ऐसे व्यक्तियों द्वारा किया जाता है जो ग्राम पंचायत का ना हो, उसे देखने के लिए कि क्या काम हो रहा है कि नहीं हो रहा है। वैसे लड़का घूमता है, ऊपर दिखाओ, ऊपर दिखाओ, क्या है भैया, ऊपर दिखाओ और ऊपर, हाँ, वैसे लड़का घूमता है तो कोई बोल सकता है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। हाँ, ऐसा ही होता है। अरे एक बार की बात है, एक बार मैं अपने घर वालों से झूठ बोल करके मैं सोचा कि घूम लेता हूँ थोड़ा सा। मैं एक दिन क्लास नहीं गया, क्लास बंक कर लिया। आया घर पे, पापा बोलते हैं बेटा इधर आओ। मैं बोला अरे वाह, बात क्या बात है, आज पापा मुझे बुला रहे हैं। पापा बोले बेटा वो वाला डंडा लेके आना, थोड़ा काम है। मैं बोला ठीक है ला के देता हूँ। और पापा धोए। उसी दिन से मैंने सोचा भाई झूठ नहीं बोलना है, जहाँ जाना है वहाँ बोल दो, जाने के लिए आज्ञा दे तो जाना है, नहीं तो नहीं जाना है, ठीक है। तो उसी दिन से मैंने सोचा कि सीसीटीवी हर जगह लगता है, सीसीटीवी हर जगह लगे रहता है। <laughs> ठीक है, चलो नेक्स्ट बताओ। बिहार में लोकसभा की चालीस सीटें हैं, राज्यसभा की कितनी सीटें हैं बिहार में? हाँ <laughs> ले डंडा मार डंडा, हाँ वही तो मैं बता रहा हूँ। भाई साहब उस दिन कुटाई लगा था, भयानक कुटाई लगा था। और सबसे ज्यादा कुटाई इसलिए लगा था क्योंकि झूठ बोला था, इसलिए। बताइए इसका आंसर क्या होगा। बिहार में लोकसभा की चालीस सीटें हैं, राज्यसभा की कितनी सीटें बिहार में? बताओ मेरे भाई, बिहार में कितनी सीटें हैं?
तो बिहार में राज्यसभा की सोलह सीटें, कितनी है? सोलह सीटें, ठीक है। राज्यसभा को क्या कहते हैं? राज्यसभा के सभापति कौन होते हैं? यहाँ पे नोट करना, राज्यसभा के सभापति, राज्यसभा के सभापति कौन होते हैं मेरे भाई? राज्यसभा के सभापति जो है वो होते हैं उपराष्ट्रपति। कौन होते हैं मेरे भाई? तो राज्यसभा के सभापति जो है वो कौन होते हैं? तो वो होते हैं उपराष्ट्रपति। क्लियर है? इस बात को आप याद रखना। वर्तमान में राज्यसभा के सभापति कौन है? उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ जी। कौन? तो जगदीप धनखड़ जी जो है वो उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़। बताओ इसका आंसर, बताओ इसका आंसर क्या होगा? भारत के निम्नलिखित राष्ट्रपतियों में किसका जन्म बिहार में हुआ था? तो भारत के निम्नलिखित राष्ट्रपतियों में किसका जन्म? नीलम संजीवा रेड्डी का नहीं होता है, जाकिर हुसैन का नहीं होता है, के आर नारायणन का नहीं होता, बल्कि डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद का होता है। किनका होता है? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद का होता है। ठीक है मेरे भाई, चलो ठीक है, चलो। कहता है ना कि तेरी सौ हार की गुमनामी तेरी एक जीत में ढक जाए, तेरी सौ हार की गुमनामी तेरी एक जीत में ढक जाए, जिन रास्तों पर तू कल अकेला चला था उन रास्तों पर तेरे नाम की भीड़ लग जाए। तो मेरे भाई मेहनत ऐसे करो कि हाँ पढ़ रहे हैं तो सिर्फ पढ़ रहे हैं, नौटंकी नहीं होना चाहिए। ठीक है, चलो बताओ इसका आंसर क्या होगा? किसान बाबू राव एक सामाजिक कार्यकर्ता के नाम से भी जाने जाते हैं, इसे क्या कहा जाता है? बाबू बाबा आमटे। क्या बाबा आमटे? रामदेव बाबा <laughs> रामदेव बाबा की क्या ही बताए, इनके हर एक प्रोडक्ट पे सुप्रीम कोर्ट ने एक एक करोड़ का फाइन लगाया। बाबा रामदेव के जितने भी पतंजलि का जितना भी प्रोडक्ट था उन सभी प्रोडक्ट पर एक एक करोड़ का फाइन लगा है। जी यहाँ पे देखो विनोबा भावे को क्या कहा जाता है? भू आंदोलन। कौन सा? भू आंदोलन के जन्मदाता, यानी कि भू आंदोलन किसने स्टार्ट करा था? इन्होंने स्टार्ट करा था। विनोबा भावे को आचार्य विनोबा भावे कहते हैं। कौन सा? आचार्य विनोबा भावे कहते हैं। क्लियर है? चलो बताओ, बिहार विधानसभा में अनुसूचित जाति के उम्मीदवारों के लिए कितनी सीटें आरक्षित है? तो बिहार विधानसभा में अनुसूचित जातियों के लिए अड़तीस सीटें आरक्षित है। वहीं पे अनुसूचित जनजातियों के लिए कितना सीट आरक्षित है? बताओ मुझे बच्चा पार्टी, अनुसूचित जनजातियों के लिए कितना सीट आरक्षित है? जनजातियों के लिए कितना सीट आरक्षित है? तो जनजातियों के लिए दो सीट आरक्षित है। कितना? दो सीट आरक्षित है। क्लियर है? बताइए नेक्स्ट क्वेश्चन, बिहार में पंचायत में निकायों में महिलाओं को 50% आरक्षण किस वर्ष प्रदान किया गया? तो वर्ष 2006 में बिहार पंचायती राज अधिनियम आता है। कौन सा? तो बिहार पंचायती राज अधिनियम आता है। तो बिहार पंचायती राज अधिनियम कब आता है मेरे भाई? तो ये अधिनियम आता है वर्ष 2006 में और इसी के द्वारा महिलाओं को 50% आरक्षण की बात की जाती है। क्लियर है? क्लियर है मेरे भाई? चलो बहुत बढ़िया। नेक्स्ट बताओ, झारखंड बनाने के लिए बिहार को किस वर्ष विभाजित किया गया? हमने आपको बताया था कि बिहार से झारखंड कब अलग होता है। तो बिहार से जो झारखंड है वो कब अलग होता है? तो 15 नवंबर सन 2000 को बिहार से झारखंड अलग होता है। 15 नवंबर सन 2000 को, 15 नवंबर सन 2000 को क्या होता है? तो बिहार से झारखंड अलग होता है। कौन अलग होता है? बिहार से झारखंड अलग होता है। तो बिहार से झारखंड कब अलग होता है? 15 नवंबर सन 2000 को। ठीक है, इस बात को आप याद रखना। सन 2000 में बिहार में कौन? सन 2000 ईस्वी में बिहार में भारत में तीन नए राज्य अस्तित्व में आते हैं। मध्य प्रदेश से छत्तीसगढ़ अलग हो जाता है। मध्य प्रदेश से छत्तीसगढ़ 1 नवंबर सन 2000 को अलग होता है। कब? 1 नवंबर सन 2000 को। उसी के बाद उत्तर प्रदेश से उत्तराखंड अलग हो जाता है और ये उत्तराखंड 9 नवंबर सन 2000 को अलग होता है। कब? 9 नवंबर सन 2000 को अलग होता है। वहीं पे बिहार से जो है ये झारखंड अलग होता है और बिहार से झारखंड कब अलग होता है? तो बिहार से झारखंड अलग होता है 15 नवंबर सन 2000 ईस्वी को अलग होता है। क्लियर है? इस बात को भी आप याद रखना, 200 नहीं 2000। बताइए, बिहार विधान परिषद की पहली बैठक किस वर्ष बुलाई गई थी? बताओ, बिहार विधान परिषद की पहली बैठक किस वर्ष बुलाई गई थी? वर्ष 1921। बताइए, बिहार और उड़ीसा विधान परिषद का गठन कब होता है? सुपर्ब डियर सर। हम्म, किस किस कारण फाइन लगा? सर किस कारण फाइन लगा? तो उनका जो प्रोडक्ट था पता नहीं क्या लगा, देखेंगे बाद में बता दें। ठीक है, बताओ इसका आंसर। क्लियर है? कब होगा? तो वर्ष 1921 में पहला बैठक होता है। क्लियर है मेरे भाई? बताओ, बिहार में प्रथम समेकित चेक पोस्ट की स्थापना कब हुई? वर्ष 2018 में समेकित चेक पोस्ट की स्थापना होती है बिहार में। क्लियर है? बताओ, स्वतंत्रता पश्चात बिहार के प्रथम राज्यपाल किसे चुने जाते हैं? स्वतंत्रता पश्चात बिहार के प्रथम राज्यपाल किसे चुने जाते हैं? तो बिहार के प्रथम राज्यपाल जो है वो चुने जाते हैं किसे? जयराम दौलत राम जी को चुने जाते हैं। तो जयराम दौलत राम क्या थे? तो बिहार के पहले राज्यपाल थे। तो बिहार के पहले राज्यपाल कौन हुए? तो बिहार के पहले राज्यपाल जो है वो जयराम दौलत राम थे। क्लियर है? क्लियर है मेरे भाई? चलो आप सब लोग एक बार थम्स अप करो कि आप सब लोगों को समझ आया कि नहीं। उसके बाद ये क्वेश्चन जो है आप सभी के लिए क्या है? तो आप सभी के लिए, आप सभी के लिए होमवर्क है। क्लियर? आप सभी के लिए होमवर्क है। आप सभी लोग क्या करना, तो क्वेश्चन का आंसर जरूर दियो।
आप सभी लोग क्या करना है, इस क्वेश्चन का आंसर जरूर देना, ठीक है। ये क्वेश्चन क्या आप सभी के लिए एच डब्ल्यू है, और एच डब्ल्यू का आंसर कहाँ पे दोगे? कमेंट बॉक्स में दोगे, कमेंट बॉक्स में इसका आंसर जरूर देना। Thank you so much dear friends. उम्मीद करते हैं कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे और बहुत ही अच्छे से पढ़ाई कर रहे होंगे। क्या करोगे? बहुत ही अच्छे से पढ़ाई करोगे, ठीक है। किसको बोल रहे हो, किसको बोलेंगे? आप लोग अच्छे से पढ़ाई करना, ठीक है। बताओ एक बार सभी लोग थम्स अप करके कि क्या आज की क्लास समझ में आया। I like you sir ji, thank you so much जी, बहुत अच्छा, thank you so much sir, thank you so much Sanjana ji. उम्मीद करते हैं कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे और बहुत ही अच्छे से पढ़ाई करेंगे। तो तब तक के लिए खुश रहिए, मस्त रहिए, गाते रहिए, गुनगुनाते रहिए और अच्छे से पढ़ाई करते रहिए। जय हिंद।